क्या यूपी में हिजाब के मुद्दे का चुनाव पर कोई असर हो रहा है? क्या यूपी में चुनाव में जानबूच कर उझाला जा रहा है हिजाब का मुद्दा? करनाटक से उठा हिजाब का बवंडर पूरे देश में फैल चुका है खासकर यूपी में जहां विधान सभा चुनाव की सरगर्मिया अपने चरम पर है वोटों की गोलबंदी की कोशिशे भी जा रही हैं और इसके लिए तरह तरह की चुनावी मुद्दे फिजा में उच्छा ले जा रही है प्रदेश में पहले चरण के मतदान से ठीक पहले हिजाब के मुद्दे पर भी खूप शोर हो रहा है लेकिन सियासी दलू ने इस मुद्दे को लेकर जिस तरह के फायदे की उम्मीद करनी शुरू कर दी है वैसा कुछ भी होता दिखाई नहीं दे रहा दरसल यूपी में हिजाब मुद्दे की शुरुवात अलीगर से हुई है फिलाल यूनिवर्स्टी अभी भी बंध है लेकिन इसके बावजूद यहां की लड़कियां हिजाब को लेकर विरोध पुरदर्शन कर रही है चात्राओं का कहना है कि हिजाब लंबे समय से पहना जा रहा है लेकिन इस वक्त हिजाब के नाम पर राजनीती हो रही है हिंदू-मुसल्मान को बाटने की कोशिश हो रही है चात्राओं का पूछना है कि ये मुद्दा पहले क्यों नहीं उठा सिख पगड़ी क्यों पहनते हैं स्कूल में सरस्वती पूजा गायत दी मंतर क्यों है जादतर चात्राओं का कहना है कि हिजाब पहनना उनका समयधानिक अधिकार है और ये अधिकार उनसे कोई नहीं चीन सकता चात्राओं का तर्क है कि इसलाम ने हिजाब पहनने का आदेश दिया है और सबिधान देश के प्रतेक नागरे को अपने धर्म के अनुसार जीवन जीने का धिकार देता है हिजाब पहनने वाले लड़तियां इसे पिछड़े पन की नहीं बलकि तहजीब की निशानी मानती है उदर सियासी जानकारों की माने तो चुनाव के लिए दो चरणों में मतदान हो चुका है अलिगर्ड में पहले चरण में वोटिंग हुई तीसरे चरण के लिए रवी पार को वोटिंग है तीनों चरण मिलकर तीसरे चरण में 69 सीटों पर मतदान होगा हाला कि पहले चरण के मतदान से ठीक पहले यूपी में हिजाब विवाद ने दस्तक दे दी थी लेकिन अब इससे AIMIM के प्रमुक असरदीन उवैसी ने उठाया था तमाम टीवी चैनलों ने इसे खूब तबज्यो दी लेकिन पहले चरण के वोटिंग के दौरान इस मुद्दे का कोई खास असर देखने को नहीं मिला ऐसे में आगे के चरणों में भी ये एक प्रभावी मुद्दा बनेगा इसकी संभावना काफी कम है बोटिंग के दौरान मुसलिम महिलाएं और लड़किया हिजाब का समर्थन करती जरूर नजर आएं लेकिन इस पर कोई खास प्रतिक्रिया नहीं हुई इंडिया नियूस वारल के रिपोर्ट